तो आज मैंने एक सिरीज देखी जिसे देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि जैसे मैंने एक बड़ा सा चिप्स का पैकेट खरीदा हो और उसमें से गिंती के आठिया दस पिस चिप्स निकले हो तो सोचिए कैसा लगेगा आपको अगर ऐसा कुछ हाप के साथ होता आज हम बात कर रहे हैं रे नाम की एक सिरीज की जो नेट्फिक्स पर रिलीज हुई है ये सिरीज सत्य जीत रे की शॉर्ट स्टोरीज पर बेस्ट है जिसे अलग-अलग डैरेक्टर्स ने अपना-पना रंग दिया है इसमें चार एपिसोट्स हैं सब ये एपिसोट्स का टाइम 52-60 मिनिट्स के लगवग है हर एपिसोट में एक नई कहानी है चलिए बात करते हैं फर्स्ट एपिसोट की इसका टाइटल है फॉर्गेट मी नॉट इसमें लीड रोल में है अली फजल और श्वेता बसू वही श्वेता बसू जिनकी दमदार परफॉर्मेंस हम टाशकुन फाइल्स में देख चुके हैं पर यहां ऐसी कोई उमीद भी मत करना क्योंकि पूरी स्टोरी पर अली फजल का कबजा है वो इपशित नायर नाम के एक बिजनेसमेन बने हैं जो एक सेल्फ सेंटर्ड इंसान है श्वेता बसू इपशित की असिस्टेंट मैगी है इपशित का दिमाग कम्प्यूटर से भी तेज चलता है वो कुछ भी भूलता नहीं है पर धीरे धीरे वो सब कुछ भूलने लगता है और अंत में पागल खाने पहुंच जाता है इन सब के बीचे किसका हाथ है ये तो एपशित देखते देखते समझ ही आ जाता है अली फजल की एक्टिंग के बाद भी ये एपशित थोड़ा सा पकाओ बन गया है अली फजल के सीन्स बहुत ही लंबे हैं उनके डायलोक्स इरिटेटिंग लगते हैं इस एपिसोड को मैं फाइब में से वन स्टार दूंगी बात करें सेकेंड एपिसोड की जिसका नाम है बहरूपिया जिसमें लीड कास्ट में है केके मैनन और बिदिता बाग ये एपिसोड पूरीता से केके मैनन का ही है बिदिता बाग उसमें बस है उनको करने को कुछ खास मिला नहीं है केके मैनन एक मेकप आर्टिस्ट है जो बहरूपिया बनकर लोगों को धोखा देते हैं वो अलग-अलग रूप बनाते रहते हैं और अपनी आपको भगवान के बराबर समझने लगते हैं और अंत में बहुत बुरा फस जाते हैं स्टोरी काफी अच्छी है और केके मैनन का काम भी काफी अच्छा है बाकी सारी चीज़े एवरेज हैं इस एपिसोड को मैं पांच में से दो दूँगी अब बात करते हैं थर्ड एपिसोड की जिसका नाम था हंगामा है क्यों बरपा ये एक बहुत पॉपुलर गजल की लाइन्स हैं ये एपिसोड मुझे सबसे बेटर लगा इसमें लीड रोल में मेरे फेवरेट मनोजवाजपेई और गजराज है ये कानी शुरू होती है एक ट्रेन के कमपार्टमेंट में जहां मुसाफिर अली और बेग साहब भुपाल से दिली के सफर में मिलते हैं दोनों एक दूसरे को बोलते हैं कि हम पहले कहीं मिल चुके हैं दोनों पुरानी मुलाकात याद करने की कोशिश करते हैं मुसाफिर अली जो एक मशूर गजल गायक है उसी याद आता है कि दस साल पहले ऐसे ही एक ट्रेन के सफर के दोरान दोनों की मुलाकात हुई थी और मुसाफिर अली ने बेग साहब की एक बेश किमती घड़ी चुडा ली थी दर असल मुसाफिर अली का नाम उस्वप कुछ और था उसे चोरी करने की एक बीमारी थी जिसके कारण वो ना चाहते हुए भी चीज़े चुरा लेता था वो बेग साहब की घड़ी उसे वापस कर देता है बाद में उसे पता चलता है कि बेग साहब को भी वही चोरी की बिमारी होती है उन्होंनों भी मुसाफिर अली की अंगूठी चुराई थी ये कहानी इंट्रेस्टिंग थी जिसमें मनोज वाजवी और गजराज रॉय ने अच्छी एक्टिंग करी है और चार्शान लगा दिये हैं ये एपिसोड पूरे सिरीज का बेस्ट पार्ट है जिसमें डायलोग्स भी अच्छे हैं जिन्हें गर्जल और शायरी पसंद है उन्हें ये एपिसोड पसंद आएगा मैं इस एपिसोड को 5 में से 3 स्टार देती हूँ अब बात करते हैं 4 एपिसोड की जिसका नाम स्पोटलाइट है इसके बारे में मैं क्या बोलूँ इस एपिसोड का जो लीड एक्टर है उसका टैलेंट काले बादलो के जैसा पूरे एपिसोड पर शाया है जैसे काले बादल सूरज की रोशनी को छुपा देते हैं ठीक उसी तरह इस एक्टर की ओवर एक्टिंग ने एपिसोड की बाकी सारे गुड पॉइंट को छुपा दिया है अब तक तो आप जानी गय होंगे कि हम किसकी बात कर रहे हैं जी हाँ आपने सही पहचाना हम सूपर टेलेंटेज समझने वाली सोनम कपूर के अती प्रतिभावान भाई हर्शवर्धन कपूर की बात कर रहे हैं इनको लगता है कि प्रतिभार कला भी विरासत में मिल सकती है पर भाईया ऐसा नहीं होता है गर्जब का परफ़र्मस दिया है भाईया जी ने विक्रम अरोडन एक सुपरस्टार है जो सिफ अपने लुक की वज़े से पॉपलर है एक्टिंग में वो जीरो है रियल लाइप में भी हर्शवर्धन का यही आल है दूसरा लीट करेक्टर है दीडी का जिसे राधिका मदान ने प्ले किया है यह एक साधवी है जिनके दर्शन को लोग पागल हुए रहते हैं अब हीरो को स्पॉट लाइट में रहने की आदत है पर जब दीडी के आने से स्पॉट लाइट दीडी पर चली जाती है तो हीरो बेचैन हो जाता है इसमें दिखाया जाता है कि कैसे पब्लिक अंध विश्वास के पीछे भागती है इसमें एक सीन है जिसमें हीरो का मैनेजर उससे बूलता है कि अगर तुमने दीडी से पंगा लिया तो उसके भग तुमें लिंच कर देंगे मुझे लगता है कि बॉलिवुड वालों की एक मुहीम चल रही है सनातन धर्म और संतों के प्रती लोगों में अफरत फैलाने की क्योंकि यहां ऐसा कुछ नहीं दिखा कि यह लोग जनता को अंधिविश्वास के प्रती जागरू कर रहे हूं स्पॉट लाइट को मैं दूँगी फाइब में से जीरो स्टार ओवरॉल यह सीरीज एक आर्ट फिल्म की तरह है कुछ लोगों को पसंद आएगी कुछ लोगों को नहीं आएगी सत्यजीत रे की स्टोरी को इन लोगों ने जो रंग दिया है वो काफी हद तक अच्छा भी है और कह सकते हैं बेकार भी है अगर आपको इसको देखते हैं तो अच्छा है और अगर आप इसको नहीं देखते हैं तो आपको कोई खास नुकसान नहीं होने वाला है ये वीडियो यहाँ पर समापत होता है चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले थैंक्स फर वाचिंग, बाई बाई